दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pro KabaddiLeague 2024 के आज के सेकंड मुकाबले के बारे में, जो कि काफी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है। और ये कह सकता हूं कि ग्रैंड लीग स्पेशल ये मुकाबला होने वाला है हमारे लिए फैंटेसी के नजरिए से। क्यों होने वाला है? क्योंकि भैया हम सभी जानते हैं Jaipur Pink Panthers की जो टीम है इस सीजन में कमाल कर रही है। और स्पेशली मैं बात करूं अर्जुन देशवाल की, इनका काम तो और भी ज्यादा लाजवाब लग रहा है। हालांकि रेडिंग अच्छी है तो डिफेंस सेक्शन भी बहुत स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है जयपुर का। तो वहीं पर अगर मैं बात करूं Haryana Steelers की टीम से, तो भैया मोहम्मद रेजा चिन्ना या शादलू हम जो कहें कि इनका काम हमेशा ही अच्छा बोलता है। अगर लास्ट पिछले दो तीन सालों की मैं बात करूं या लास्ट मुकाबले की बात करूं तो इन्होंने काम तो इनका इनके हिसाब से इनके अकॉर्डिंग उस लेवल का नहीं था, क्योंकि इनको उसका उस तरह का सपोर्ट नहीं मिला था, ये हम कह सकते हैं। तो एक एक चीज हम इस वीडियो में देखेंगे, क्या ये इस मैच में चलेंगे या नहीं चलेंगे। अगर ये नहीं चलेंगे तो इनकी टीम से किसके चलने के चांसेस हाई रहने वाले हैं, कौन सी टीम ये जीत सकती है, मुकाबला जीत सकती है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूं। उससे पहले बता दूं ये मुकाबला चौबीस अक्टूबर यानी कि आज रात को नौ बजे से खेला जाने वाला है Jaipur Pink Panther versus Haryana Steeler की टीम के बीच में। उससे पहले आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पर मिलेगी, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है। दोनों टीमों के बीच में अगर आप हेड टू हेड मुकाबलों की बात की जाए तो दोनों टीमों के बीच में पंद्रह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें पलड़ा भारी नजर आया है जयपुर पिंक पैंथर की टीम का। नौ मुकाबले Jaipur Pink Panthers की टीम ने जीते हैं, चार मुकाबले जीते हैं Haryana Steelers की टीम ने। अगर मैं बात करूं यहां पर दो मुकाबले टाई हुए हैं, हाईएस्ट और लोएस्ट की हम बात करें तो इन दोनों टीमों के बीच में जो मुकाबले हुए इसमें 45 हाईएस्ट पॉइंट रहा है जयपुर पिंक पैंथर का, अड़तीस हाईएस्ट रहा है Haryana Steelers का, लोएस्ट 21 रहा है हरियाणा का, तो 26 रहा है Jaipur Pink Panthers की टीम का। अगर हम बात करें दोनों टीमों के स्टार्टिंग सेवन के बारे में तो दोनों टीमों की स्टार्टिंग सेवन हम देखें, एनालिसिस हम देखें कि कौन से प्लेयर चल सकते हैं, किनके चलने के चांसेस हाई है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ Playing 7 देखकर ही हम ये नहीं कह सकते कि ये टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। हमें एक एक चीज यहाँ पर कवर करनी पड़ती है। सबसे पहले हरियाणा की टीम से अगर हम बात करें स्टार्टिंग सेवन के बारे में तो राहुल सेतपाल जिन्होंने लास्ट मैच में तीन टेकल पॉइंट अपने नाम किए थे। शिवम का कोई ज्यादा बड़ा रोल रहा नहीं था, लेकिन हम कह सकते हैं कि चार रेड पॉइंट उन्होंने लाए थे, एक टेकल पॉइंट लाए थे। फिर एन मणिकंदन कोई खास काम इनका रहा नहीं था, एस मणिकंदन इनका भी कोई खास काम रहा नहीं था। विनय टीम के मेन रेडर कह सकते हैं इस साल, लेकिन इनका भी कोई खास काम लास्ट सीजन में, लास्ट मुकाबले में देखने को मिला नहीं था। विशाल ने भी पूरी तरह से फ्लॉप रहे थे, लेकिन हाँ मोहम्मद रेजा शादलू की अगर हम बात करें तो चार टेकल पॉइंट, टीम नहीं चली थी फिर भी इन्होंने चार टेकल पॉइंट ला कर दिए, टीम चलती तो और कमाल ये कर सकते थे। अब सबसे बड़ा जो सबसे बड़ी जो हम कह सकते हैं कि टक्कर होगी वो होगी अर्जुन देशवाल वर्सेस शार्दलू के बीच में। अर्जुन देशवाल और जयपुर की टीम चाहेगी कि शार्दलू को जल्दी से जल्दी बाहर बैठाया जाए। अगर शार्दलू बाहर हो गए तो भैया अर्जुन देशवाल के चलने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई हो जाते हैं, क्योंकि दूसरे कोई भी डिफेंडर हमें नजर नहीं आते जो कि अर्जुन देशवाल को रोक पाए। फिर अभिजीत मलिक भी है, लेकिन मुझे लग रहा है कि ज्यादा से ज्यादा रेड करेंगे वो करेंगे अर्जुन देशवाल। लेकिन हाँ विकास कंडोला का भी यहाँ पर नाम है, लेकिन इनका अगर पिछले एक दो सालों की बात करूं तो मुझे ये लगता है कि ये ज्यादातर एम्प्टी रेड, खाली रेड करने ही आते हैं, पॉइंट्स वगैरह तो इनको मिलते नहीं, ऊपर से आउट होकर जाते हैं, वो पॉइंट और दे देते हैं फैंटेसी के नजरिए से। तो रेडिंग की अगर बात करें, हालांकि अभिजीत मलिक ने इस सीजन में बहुत अच्छा काम किया है, वो मैं आगे आपको बताने वाला हूं। तो यहां से।
जब अर्जुन देशवाल आएंगे तो सामने होंगे शादलू और यहाँ से आएंगे राहुल सेठपाल। दोनों अनुभवी डिफेंडर है, लेकिन जो अर्जुन देशवाल की फॉर्म है बड़े से बड़े डिफेंडरों को फ्लॉप कर देती है, तो हाई चांस है अर्जुन देशवाल के चलने के। लेकिन सामने शादलू होंगे तो कुछ पॉइंट अगर हो सकता है अर्जुन देशवाल जल्दी से आउट होकर बाहर चले गए तो शादलू को पॉइंट मिलने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। बाकी भैया इनको इस लेवल का अनुभव नहीं है कि अच्छे खासे पॉइंट लाकर दे सके, तो यहाँ हम ज्यादा रणनीति की बात नहीं करेंगे। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से सब्स्टिट्यूट प्लेयर के बारे में। हो सकता है ये मैच ज्यादा से ज्यादा सब्स्टिट्यूट प्लेयर पे खेला जाए हरियाणा की तरफ से। आ, अगर हम देखें यहाँ पर तो अगर बड़े नाम की बात करूँ तो कोई बड़ा नाम तो मुझे यहाँ नजर आ नहीं रहा, लेकिन अगर लास्ट मैच में शंकर मिश्रा आए थे जिन्होंने 5 रेड पॉइंट अपने नाम किए थे। वहीं पर जय सूर्या आए थे जिन्होंने एक मैच में 2 रेड पॉइंट अपने नाम किए थे। बाकी तो कोई सब्स्टिट्यूट में भी कोई खास नाम इनका नजर नहीं आता। अगर फ्रेंड्स कुछ प्लेयर को मुझे डबल क्लिक करना पड़े, हालांकि हरियाणा की टीम से फिलहाल तो मुझे शादलू के अलावा कोई प्लेयर नजर नहीं आ रहा कि मैं डबल क्लिक करूं कि उसे अपनी डबल क्लिक का मतलब ये है कि मस्ट पिक है, इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विनय के बारे में, जिन्होंने लास्ट सीजन में 23 मुकाबलों में एक रेड पॉइंट अपने नाम किए थे, दस छह सुपर टेन भी लगाए थे। अगर लास्ट सीजन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो भैया इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, लेकिन इस सीजन और सामने की टीम जयपुर के हिसाब से देखा जाए तो इनके चलने के चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। फिर हम बात करें यहाँ पर कोई बड़ा नाम मुझे राहुल सेठपाल हम कर, जरूर देख सकते हैं। तेईस मैचों में तिहत्तर टेकल पॉइंट है, अगर लास्ट सीजन के हिसाब से देखा जाए तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हालांकि दोनों अनुभवी प्लेयर हैं। फिर इनको तो ऑटोमेटिक है ग्रैंड लीग कप्तान। लास्ट सीजन में मेरे जितनी भी बार इनका मैच हुआ मैंने सब बार इनको कप्तान बनाया था, क्योंकि रीजन आप देख सकते हो चौबीस मैचों में निन्यानवे टेकल पॉइंट जितने तो काफी बार एक रेडर नहीं ला पाता, ग्यारह हाईफाई लगाए थे इन्होंने, उससे ज्यादा क्या देखोगे आप। तो यहाँ पर रेजा शादलू के चलने के चांसेस हैं, राहुल सेठपाल चल सकते हैं, विनय चल सकते हैं। अगर आप हरियाणा की तरफ से किसी प्लेयर को लेना चाहते हो तो ये तीन प्लेयर के अलावा मुझे कोई भी नाम नजर नहीं आता, मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लूंगा। फिर तो भैया बात अलग हो जाती है, जैसा कि क्रिकेट में कोई भी गेंदबाज आके अर्धशतक लगा जाता है वो अलग चीज हो गई, लेकिन चलने के चांसेस कम है, वो वाली बात है। जयपुर की टीम से अगर हम बात करें दोस्तों, वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा, बहुत मेहनत लग जाती है। अब यहां से अगर हम देखें, एनालिसिस देखें, सबसे पहले पिंक पैंथर्स के स्टेट्स हम देख लेते हैं। लकी शर्मा दो मुकाबलों में तीन टेकल पॉइंट, उस लेवल का काम नहीं है लेकिन फिर भी अच्छा काम कह सकते हैं। अभिजीत मलिक दो मैचों में बारह टेकल पॉइंट, बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात। फिर सुरजीत सिंह दो मैचों में पांच टेकल पॉइंट, अच्छा काम कह सकते हैं। अर्जुन देशवाल दो मैचों में चौंतीस रेड पॉइंट, लास्ट मैच में उन्नीस पॉइंट थे इनके नाम। फिर आर मीर बघेरी, इनके बारे में तो मैं हमेशा ही आपको बोलता हूँ अपनी ग्रैंड लीग वाली टीम में जरूर लीजिए इन्हें। आर मीर बघेरी तीन टेकल पॉइंट, दो रेड पॉइंट है इनके नाम। फिर हम बात करें विकास कंडोला, इनका कोई ज्यादा रोल मेरे हिसाब से रहने वाला है नहीं, तो क्यों रिस्क लिया जाए। हालांकि वो वाली बात है कि सामने वाली टीम कमजोर हो जाती है तो उसके बाद ये रेडिंग करने जाते हैं, पॉइंट मिल जाते हैं तो अलग चीज है।
अंकुश राठी बहुत बड़ा डिफेंडर है, हालांकि काम अभी तक उस लेवल का नहीं आया है, दो मैचों में सिर्फ तीन टेकल पॉइंट है। अब देखने वाली बात यह है कि यहाँ से विनय और विशाल जब रीडिंग करेंगे तो अंकुश यहाँ पर होंगे, लक्की शर्मा यहाँ पर होंगे, यहाँ से सुरजीत आएंगे। तो भैया स्पेशली अंकुश और सुरजीत जब दो अनुभवी डिफेंडर सामने आएंगे इनके, तो भैया विनय के चलने के चांसेस आधे से भी कम हो जाते, जितना ये चल सकते उससे आधे से भी कम हो जाते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि विनय और विशाल इस मैच में चलने वाले हैं। हालांकि फिर इनकी किस्मत है, कुछ खेल है कुछ हो जाए तो अलग बात है, लेकिन चलने के चांसेस मुझे तो ना के बराबर इनके लग रहे हैं। फिर हम देखेंगे, हालांकि मेन रेडर है विनय, तो ज़्यादा से ज़्यादा रेड करेंगे, पॉइंट्स मिलने के चांसेस थोड़े से रहते हैं, जरूर हैं, लेकिन हाँ जिस लेवल का खेलते हैं उस लेवल का शायद इस मैच में ये ना खेले। फिर यहाँ से शिवम की हम बात करें, लक्की शर्मा यहाँ पर होंगे तो पॉइंट मिलने के चांसेस शिवम को थोड़े से हमें नजर आते हैं, लेकिन यहाँ से जब रेजा आएंगे और यहाँ से अंकुश जब एडवांस टैकल करने के लिए आएंगे तो दो बेहतरीन डिफेंडर, ये दो बेहतरीन डिफेंडर, तो जयपुर के डिफेंडर आज हरियाणा के रेडर्स को फेल करने में मुझे नहीं लगता कि कोई कसर छोड़ने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं, हालांकि रेडिंग की हम बात कर रहे थे तो अर्जुन देशवाल अकेला ही काफी है मुझे लग रहा है कि सामने के डिफेंस को देखते हुए। अब यहाँ से सब्स्टिट्यूट प्लेयर भी देख लेते हैं। सब्स्टिट्यूट प्लेयर में हालांकि जयपुर सब्स्टिट्यूट ज़्यादा करती नहीं है क्योंकि स्टार प्लेयर की कमी नहीं है, फिर भी अगर किसी प्लेयर को देखा जाए तो नीरज नरवाल है, श्रीकांत जाधव हालांकि जितने पॉइंट लाते हैं उतने दे भी देते हैं, फिर अभिषेक केएस हैं, इन्हें आप लेकर चल सकते हैं अगर खेलते हैं स्टार्टिंग सेवन में तो। बाकी देखेंगे सब्स्टिट्यूट की बात हम बात में करेंगे टेलीग्राम पर पोस्ट के बाद में। अर्जुन देशवाल कौन से प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हम यहाँ पर डबल राइट करके मैं आपको बताने वाला हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। अर्जुन देशवाल डबल राइट मतलब लेना ही लेना है वो वाली बात है। तेईस मैचों में दो सौ छिहत्तर रेड पॉइंट थे लास्ट सीजन में इनके, सत्रह सुपर टेन भी इन्होंने जड़े थे। फिर अभिजीत मलिक जो इस सीजन अच्छा काम कर रहे हैं, लास्ट सीजन में वो रोल रहा नहीं था लेकिन इस सीजन में इन्होंने अच्छा काम किया है। विकास कंडोला का ज्यादा कोई रोल रहता नहीं है मेरे हिसाब से, फिर आप लेना चाहें तो अलग बात है। सुरजीत बहुत बड़े डिफेंडर हैं, इक्कीस मुकाबलों में छप्पन टेकल पॉइंट। रेजा का काम हमेशा अच्छा रहता है, बाईस मैचों में साठ टेकल पॉइंट, डबल क्लिक कर सकता हूं। लक्की शर्मा तेरह मैचों में सिर्फ दस टेकल पॉइंट थे लास्ट सीजन, लेकिन अंकुश राठी ने कमाल किया था लास्ट सीजन, बाईस मैचों में सत्तर टेकल पॉइंट। फिर श्रीकांत जाधव की ज़्यादा बात करेंगे नहीं क्योंकि मुझे लगता नहीं चलने के चांसेस हैं, बाकी तो आपके हिसाब से आप देख लीजिएगा। फिलहाल एक दो तीन और ये चार प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं जयपुर की टीम से। अगर हम बात करें टॉप फैंटेसी पिक के बारे में, सात प्लेयर की हमें टीम बनानी होती है। ज़्यादातर एप्स पर फैंटेसी की छह प्लेयर मैं यहाँ पर ऑलरेडी आपको बता देता हूँ। जयपुर की टीम से अर्जुन देशवाल, सुरजीत, अंकुश, और एक और नाम भी बता देता हूँ रेजा का, आर मीर बगेरी जो है, चार ये प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हरियाणा की टीम से अगर आप हरियाणा की टीम से किसी प्लेयर को लेना चाहते हो तो शार्दुल, राहुल सेठपाल और शिवम, जिनके मैंने कहा था कि चलने के चांसेस थोड़े से हाई, हालांकि विनय का नाम मैं ऐड कर सकता था इसमें, लेकिन सामने डिफेंडर बहुत तगड़े होंगे विनय के सामने। तो ये तो हो गई स्टेट्स की बातें। अब मेरी टीम देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डिफेंस सेक्शन में। तो डिफेंस सेक्शन में मैंने अंकुश राठी को लिया है, सुरजीत को लिया है। ग्रैंड लीग में मेरे ये दोनों कप्तान उप कप्तान भी होने वाले हैं। फिर आर मीर बघेरी हमारी टीम में आ जाते हैं और हमने लक्की शर्मा, जो कि सिर्फ 26% लोगों ने अपनी टीम में ले रखा है, मैं इस मैच में लक्की शर्मा को लेकर चलने वाला हूँ। हालांकि राहुल सेठपाल काफी लोगों की टीम में, आप राहुल सेठपाल को लेना चाहें तो लेकर चल सकते हैं। बाकी तो कोई खास ऑप्शन मुझे नजर नहीं आते। दो हमने यहाँ से ऑलराउंडर लिए हैं, जिसमें हमने मोहम्मद रेजा चिनाई को अपने टीम में लिया है और यहाँ पर अभिजीत मलिक को लिया है, जिनका काम अभी तक बहुत अच्छा रहा है। अगर फ्रेंड्स ये पिछले सीजन की अगर मैं बात करूं तो उस टीम वहां पर अच्छी अच्छे प्लेयर थे मोहम्मद रेजा चिनाई की टीम में, तो इनको सपोर्ट अच्छा मिल रहा था, तो हर टीम में हमारे कप्तान थे ये। लेकिन फिलहाल इनको कप्तान बनाना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है क्योंकि सपोर्ट इतना अच्छा शायद इनको ना मिले। फिर हम बात करें यहाँ से यश पात्रे का बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। तो यहाँ से अभिजीत और हमने चिनाई को लिया है। रेडर सिर्फ एक ही ले रहा हूं मैं, अर्जुन देशवाल। विकास कंडोला का शायद उतना ज्यादा रोल ना रहे इस मैच में, विनय का रोल रह सकता है। हरियाणा कुछ अच्छा करना करती है आज तो हरियाणा का बहुत अहम रोल, सॉरी विनय का बहुत अच्छा रोल इसमें रह सकता है। बाकी क्यों रिस्क लिया जाए किसी प्लेयर पर, तो ज़्यादा बात हम नहीं करेंगे। कप्तान उपकप्तान देख लेते हैं। जयपुर के जितने भी प्लेयर हैं, अगर मैं सजेस्ट करूं आपको ग्रैंड लीग वगैरह तो कप्तान उपकप्तान रोटेशन कीजिएगा। लेकिन भैया अर्जुन जिस फॉर्म में है, अर्जुन को तो मैं अगर मैं 20 टीमें बना रहा हूं तो 10-12 टीमों में अर्जुन मेरे कप्तान होने वाले हैं। उप कप्तान मैंने बनाए हैं अभिजीत मलिक को, लेकिन मैं क्या करने वाला हूँ, टीम मेरी ये सेम रहेगी, टीम मेरी सेम रहेगी। एक में उप कप्तान अंकुश राठी होंगे, एक में मीर बघेरी होंगे, एक में सुरजीत होंगे, फिर एक टीम में अंकुश और सुरजीत होंगे। तो इस तरह से सिर्फ रोटेशन मेरा कप्तान उप कप्तान में चलने वाला है। और हाँ, एक टीम में चिनाई को लिया है तो एक टीम में राहुल सेठपाल को लूंगा। इस तरह से सिर्फ इनकी जगह एक एक प्लेयर में चेंज करता रहूंगा, बाकी कोई भी छेड़छाड़ नहीं करूंगा, बदलाव नहीं करूंगा अपनी टीम में। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। सीधा सा आपको पता चल ही रहा है कि पूरी तरह से जयपुर के फेवर में मेरी ये टीम आपको नजर आ रही है। तो यहाँ से हम बात करें, अंकुश को मैंने लिया है, सुरजीत को मैंने लिया है, दोनों मेरे ग्रैंड लीग में कप्तान उपकप्तान भी होंगे। फिर यहाँ से हमने आर मीर बगेरी हमारी टीम में आ गए, लक्की शर्मा को हमने लिया है, अभिजीत मलिक मेरी टीम में आ जाते हैं, मोहम्मद रेजा चिन्नाई मेरी टीम में आ गए और यहाँ से मैंने अर्जुन देशवाल को कप्तान किया है। अब हम क्या करेंगे, सिर्फ इनकी जगह दो चार टीमों में ग्रैंड लीग में इनकी जगह जैसे राहुल सेठपाल हो गए, एक जगह विनय हो गए, तो सिर्फ एक एक प्लेयर चेंज करेंगे हरियाणा के।
जयपुर के ये प्लेयर मेरे फिक्स रहेंगे अगर ये सारे स्टार्टिंग सेवन में खेलते हैं तो। कप्तान फिक्स रहेंगे मेरे अर्जुन देशवाल, उप कप्तान एक टीम में इन्हें, एक टीम में इन्हें, एक टीम में इन्हें बनाकर चलूंगा। सिर्फ उप कप्तान पर हम थोड़ा सा चेंजेस करेंगे क्योंकि मुझे लग रहा है कि जयपुर के जीतने के चांसेस काफी ज्यादा हाई रहने वाले हैं इस मैच में। बाकी फाइनल team tele gram पर मिलेगी, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाकर फॉलो कीजिएगा। Thank you very much.